जोहार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल में। तो दोस्तों Jharkhand Current Affairs में आज हम लोग न्यू बुक्स, मतलब जो हाल ही फिलहाल में जो नए नए किताब लिखे गए हैं और जिनके द्वारा लिखे गए हैं, उन सभी को आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और यह जो वीडियो है ये आने वाले जितने भी झारखंड के अंदर एग्जाम होंगे उसमें से एक दो प्रश्न यहाँ से आपको देखने को मिल सकते हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहें और जो लोग इस चैनल में नए हैं, जो लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। तो चलिए दोस्तों जानते हैं। पहला प्रश्न यह है कि निम्नलिखित में से संपूर्ण झारखंड पुस्तक के लेखक कौन है। मतलब ये पुस्तक का नाम है संपूर्ण झारखंड और ये किनके द्वारा लिखा गया है। इसमें दिया गया है अजय भागरके, बी में दिया गया है रविशंकर मौर्य और सी में दिया गया ए और बी दोनों और डी में दिया गया इनमें से कोई नहीं। तो जो संपूर्ण झारखंड एक पुस्तक है ये लिखा गया है अजय भागरके जी के द्वारा और रविशंकर मौर्य, इन दोनों के द्वारा ये पुस्तक लिखा गया है संपूर्ण झारखंड। तो इसका correct answer option number C होगा, ए और बी दोनों। अगला प्रश्न जो है, निम्नलिखित में से पारंपरिक योग पुस्तक के लेखक कौन है। मतलब ये जो पुस्तक है पारंपरिक योग, इसके लेखक कौन है। और इसमें दिया गया है डॉक्टर परिणीता सिंह, डॉक्टर अर्चना कुमारी और सी में दिया गया ए और बी दोनों और डी में दिया गया इनमें से कोई नहीं। तो ये जो पारंपरिक योग जो पुस्तक है ये लिखा गया है डॉक्टर परिणीता सिंह और डॉक्टर अर्चना कुमारी, इन दोनों के द्वारा ये बुक लिखा गया है जिसका नाम है पारंपरिक योग। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर ये होगा। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नैन पेटे नामक पुस्तक के लेखक ये कौन है। ये जो पुस्तक है नैन पेटे, इसके लेखक कौन है। तो यहाँ पर दिया गया है मानसिंह मांझी, कल्याण कुमार, स्वप्निल पांडे और डी में दिया गया इनमें से कोई नहीं। तो ये जो पुस्तक है ये लिखा गया है मानसिंह मांझी जी के द्वारा लिखा गया है नैन पेटे जो पुस्तक है। अगला बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से पॉवर्टी इन इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है। और यहाँ पर दिया गया है विमलेश कुमार, स्वप्निल पांडे, सी में दिया गया कल्याण कुमार और डी में दिया गया काजोल सिंह। तो ये जो पॉवर्टी इन इंडिया जो पुस्तक है ये लिखा गया है कल्याण कुमार जी के द्वारा, ये लिखा गया एक बुक है, तो ये ध्यान में रखें। अगला बढ़ते हैं, अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक के लेखक परवेज कुरैशी हैं। मतलब ये इनमें से कौन सा जो पुस्तक है जो ये परवेज कुरैशी जी के द्वारा ये लिखा गया पुस्तक है। इसमें दिया गया है poverty in India, the soldier girl, Asansol Amigos और डी में दिया गया है फिल्म निर्माण की चुनौती। तो ये जो लिखा गया है इनके द्वारा, परवेज कुरैशी जी के द्वारा ये लिखा गया है फिल्म निर्माण की चुनौती, ये पुस्तक लिखा गया है, तो ये ध्यान में रखें।
नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला जो प्रश्न है, सोल्जर्स गर्ल नामक पुस्तक के रचयिता कौन है, मतलब इनके लेखक कौन है सोल्जर्स गर्ल। और इसमें दिया गया है विमलेश कुमार, स्वप्निल पांडे, वन वचनदेव कुमार और डी में दिया गया काजोल सिंह। तो ये जो पुस्तक है सोल्जर्स गर्ल ये लिखा गया है स्वप्निल पांडे जी के द्वारा, ये लिखा गया एक पुस्तक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक जनसीता केरकेट्टा द्वारा ये लिखा गया है? और इसमें दिया गया है अंगोर, जड़ों की जमीन, सी में दिया गया ए और बी दोनों और डी में दिया गया है इनमें से कोई नहीं। तो ये जो दोनों पुस्तक हैं अंगोर और जड़ों की जमीन, इन ये दोनों पुस्तक लिखा गया है जनसीता केरकेट्टा जी के द्वारा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक काजोल आयकत द्वारा ये लिखा गया है? और इसमें दिया गया है the cotton seed, reason to live, C में दिया गया है ए और बी दोनों और डी में दिया गया है इनमें से कोई नहीं। तो ये दोनों पुस्तक जो है द कॉटन सीड और सीजन टू लिव, ये दोनों लिखा गया है काजोल आयकत जी के द्वारा ये लिखा गया। That means option number C इसका करेक्ट आंसर ये होगा। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला जो प्रश्न है, सालखन मुर्मू द्वारा गुलामी से आज़ादी की ओर, हार से जीत की ओर पुस्तक लिखी गई है, वे किस लोकसभा संसद के मतलब किस लोकसभा से ये सांसद रह चुके हैं? और इसमें दिया गया है मयूरभंज, पश्चिमी सिंहभूम, धनबाद या फिर पलामू। तो ये दोस्तों ये मयूरभंज से ये लोकसभा के ये सांसद रह चुके हैं, जिनका नाम है सालखन मुर्मू और इनके द्वारा जो लिखा गया पुस्तक है गुलामी से आज़ादी की ओर और हार से जीत की ओर, ये पुस्तक इनके द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न जो है, साइबर सुरक्षा संबंधी जागरूकता पुस्तिका किनके द्वारा ये लॉन्च किया गया है, मतलब किसके द्वारा ये लॉन्च किया गया है? और इसमें दिया गया है Jharkhand police द्वारा, झारखंड सचिवालय द्वारा, झारखंड गृह विभाग द्वारा या फिर झारखंड मंत्रिमंडल द्वारा। तो ये दोस्तों ये Jharkhand police के द्वारा ये लॉन्च किया गया है साइबर सुरक्षा संबंधी जो जागरूकता पुस्तक है। अगला बढ़ते हैं, इनमें से कौन झारखंड की एक युवा कवयित्री है, मतलब एक युवा यु कवयित्री हैं जो कि ये झारखंड की है। इसमें दिया गया है रीता कुमार, शोभा हांसदा, जनसीता केरकेट्टा और डी में दिया गया है शिवांगी श्रीवास्तव। तो ये कौन जो है जो एक युवा कवयित्री हैं और ये झारखंड से ये बिलोंग करती है। तो ये दोस्तों शिवांगी श्रीवास्तव जो है ये झारखंड से बिलोंग करती है और एक युवा कवयित्री हैं ये। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक अनुज कुमार सिन्हा द्वारा ये लिखी गई है? और इसमें दिया गया है दिसोम गुरु, ट्राइबल हीरोज, सुनो बच्चों, आदिवासी संघर्ष के नायक शिबू सोरेन की गाथा और डी में दिया गया है इनमें से उपरोक्त सभी। तो ये दोस्तों सभी पुस्तक जो है ये लिखा गया है अनुज कुमार सिन्हा जी के द्वारा।
दिसोम गुरु, ट्राइबल हीरो, सुनो बच्चों आदिवासी संघर्ष के नायक शिबू सोरेन की गाथा। तो ये ध्यान में रखें, अनुज कुमार सिन्हा जी के द्वारा ये तीनों पुस्तक लिखी गई है। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं, जो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक कामेश्वर निरंकुश द्वारा ये लिखी गई है? और इसमें दिया गया है कफस में जिंदगी, सन्नाटे की चीख, सी में दिया गया है ए और बी दोनों, और डी में दिया गया इनमें से कोई नहीं। तो ये दोस्तों ये ए और बी दोनों मतलब कफस में जिंदगी और सन्नाटे की चीख, ये दोनों पुस्तक लिखा गया है कामेश्वर निरंकुश जी के द्वारा ये लिखा गया है। अगला बढ़ते हैं, अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक डॉक्टर रीता कुमारी द्वारा ये लिखी गई है? और इसमें दिया गया है उच्चतर मनोवैज्ञानिक परीक्षण, बी में दिया गया निर्देशन और परामर्श, और सी में दिया गया ए और बी दोनों, और डी में दिया गया इनमें से कोई नहीं। तो इसमें भी दोस्तों ये जो दोनों पुस्तक जो है उच्चतर मनोवैज्ञानिक परीक्षण और निर्देशन और परामर्श, ये दोनों लिखा गया है डॉक्टर रीता कुमारी जी के द्वारा लिखा गया। That means option number C इसका करेक्ट आंसर ये होगा। अगला बढ़ते हैं, अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक वेद प्रकाश मारवाह द्वारा ये लिखी गई है? और इसमें दिया गया है pathology of terrorism in India, Indo Pakistan relations, India in turmoil, Jammu and Kashmir, the north east and left, ये तीनों पुस्तक, और डी में दिया गया उपरोक्त में से सभी। तो ये वेद प्रकाश मारवाह जी के द्वारा इनमें से कौन सी पुस्तक ये लिखा गया है? तो ये तीनों पुस्तक इनके द्वारा लिखा गया है, pathology of terrorism in India, Indo Pakistan relations और India in turmoil, Jammu and Kashmir, the north east and left, ये तीनों इनके द्वारा लिखा गया। That means option number D इसका करेक्ट आंसर ये होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक को भारत के राष्ट्रपति द्वारा ये द्वारा झारखंड के मुख्यमंत्री को दिया गया है? तो ये कौन सी पुस्तक है? इसमें दिया गया है विधानसभा की मर्यादा, लोकतंत्र के स्वर, बंदीगृह, और डी में दिया गया उपरोक्त में से सभी। तो ये कौन सी पुस्तक है जो कि ये भारत के राष्ट्रपति द्वारा झारखंड के मुख्यमंत्री को ये दिया गया है? तो ये दिया गया है दोस्तों लोकतंत्र के स्वर जो है इस पुस्तक को ये दिया गया है। अगला बढ़ते हैं, अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक शैलेंद्र महतो द्वारा ये लिखी गई है? और इसमें दिया गया है journey of Jharkhand movement, B में दिया गया है झारखंड राज्य और उपनिवेशवाद, और सी में दिया गया हाउडी मोदी, और डी में दिया गया उपरोक्त में से सभी। तो ये शैलेंद्र महतो जी के द्वारा जो लिखा गया जो बुक्स हैं ये सभी बुक्स इनके द्वारा लिखा गया है। That means option number D इसका करेक्ट आंसर ये होगा। तो ये तीनों बुक का नाम ध्यान में रखें, journey of Jharkhand movement, Jharkhand राज्य और उपनिवेशवाद, और डी में सी में दिया गया हाउडी मोदी।
नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला जो प्रश्न है, हाल ही में माय एक्सपीरियंस विद लाइफ पुस्तक का विमोचन किनके द्वारा ये किया गया है? और इसमें दिया गया हेमंत सोरेन, रमेश बेस, जगन्नाथ महतो या फिर डॉक्टर कामिनी कुमार। तो ये दोस्तों माय एक्सपीरियंस विद लाइफ जो पुस्तक है ये इसका विमोचन किया गया है रमेश बेस जो हमारे झारखंड राज्य के राज्यपाल थे उनके द्वारा इसका विमोचन किया गया है, तो ये ध्यान में रखें। नेक्स्ट बढ़ते हैं, हाल ही में इंडियन एथनिक एंटीवायरल और एंटी बैक्टीरियल मेडिसिनल प्लांट पुस्तक का विमोचन किया गया है, तो ये किनके द्वारा किया गया है? तो ये भी दोस्तों रमेश बेस जो पूर्व राज्यपाल थे झारखंड के, इनके द्वारा इस पुस्तक का विमोचन किया गया था। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला जो है पुरुषोत्तम की पद यात्रा और ओ जीवन के शाश्वत साथी नामक पुस्तक के लेखक ये कौन है? और इसमें दिया गया है ऑप्शन में डॉक्टर मयंक मुरारी, रोहित यादव, पंकज कुमार रजक या फिर अशोक कुमार गुप्ता। तो ये दोस्तों ये किनके द्वारा ये लिखा गया है? तो ये डॉक्टर मयंक मुरारी जी के द्वारा ये लिखा गया बुक्स हैं, जो कि ये पुरुषोत्तम की पदयात्रा और ओ जीवन के शाश्वत साथी, ये दोनों पुस्तक डॉक्टर मयंक मुरारी जी के द्वारा लिखा गया है। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला जो प्रश्न है, जर्नी ऑफ झारखंड मूवमेंट पुस्तक किनके द्वारा ये लिखा गया है? तो ये दोस्तों शैलेंद्र महतो जी के द्वारा लिखा गया, जो कि मैंने पिछले स्लाइड में ये बता चुका हूँ। अगला बढ़ते हैं, चिरागों में चुपचाप जलते हुए नामक पुस्तक के लेखक ये कौन है? तो ये दोस्तों ये शैलेंद्र पांडे के द्वारा ही लिखा गया है, चिरागों में चुपचाप जलते हुए। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला जो है मनोरेना अरहांग नामक पुस्तक के लेखक ये कौन है? और इसमें दिया गया है निरंजन हांसदा, कान्हू हांसदा, शोभा हांसदा या फिर डी में इनमें से कोई नहीं। तो ये जो पुस्तक का नाम है मानो माने रेना अरहंगा, ये लिखा गया है निरंजन हांसदा जी के द्वारा ये लिखा गया एक बुक है। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला जो है सगई गनादे नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के जो लेखक हैं ये हैं कान्हू हांसदा जी के द्वारा लिखा गया है सगई गनादे। अगला प्रश्न है, हली मोने नामक पुस्तक के लेखक ये कौन है? और इसमें दिया गया है निरंजन हांसदा, कान्हू हांसदा, शोभा हांसदा या फिर डी में इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हली मोने जो पुस्तक है ये लिखा गया है शोभा हांसदा जी के द्वारा ये पुस्तक लिखा गया है, जिसका नाम है हली मोने। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला जो प्रश्न है, विलेज एडमिनिस्ट्रेशन इन कोल्हान नामक पुस्तक के लेखक ये कौन है? तो ये दोस्तों डॉक्टर जेपी रजवार जी के द्वारा ये पुस्तक लिखा गया है, विलेज एडमिनिस्ट्रेशन इन कोल्हान नामक जो पुस्तक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला जो प्रश्न है, झारखंड में विद्रोह का इतिहास 2021 नामक पुस्तक के लेखक ये कौन है? और इसमें दिया गया है सरयू राय, शैलेंद्र महतो, अनंत प्रसाद, संदीप मुरारका। तो ये जो पुस्तक है जिसका नाम है झारखंड में विद्रोह का इतिहास, ये लिखा गया है शैलेंद्र महतो जी के द्वारा ये लिखा गया है। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला जो प्रश्न है, पूर्व राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू द्वारा कितनी पुस्तकों का विमोचन किया गया है? इसमें दिया गया है चार, पाँच, तीन या फिर सात। तो दोस्तों पूर्व राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा टोटल तीन बुकों का विमोचन किया गया था। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला जो प्रश्न है, झारखंड के किस युवा द्वारा कोरवा भाषा का शब्दकोश बनाया गया है? तो इसमें दिया गया है प्रभु आनंद, हीरामन, ब्रिजेश कोरवा या फिर डी में दिया गया है अनिरुद्ध प्रसाद। तो ये जो लिखा गया है कोरवा भाषा का शब्दकोश, ये लिखा गया है हीरामन जी के द्वारा ये लिखा गया है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, कोहबर पुस्तक की लेखिका कौन है? ये जो पुस्तक है कोहबर, इसको किनके द्वारा ये लिखा गया है? ऑप्शन में दिया गया है अनामिका वर्मा, वंदना टेटे, महुआ माझी, डी में दिया गया है दयामणि बारला। तो ये किनके द्वारा लिखा गया है कोहबर नामक पुस्तक? तो ये दोस्तों लिखा गया है अनामिका वर्मा जी के द्वारा ये लिखा गया है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, love is where the heart is नामक पुस्तक के किसके द्वारा ये लिखी गई है? ऑप्शन में दिया गया है doctor Janardan Prasad, doctor Umesh Tiwari, doctor Anil Mishra और डी में दिया गया डॉक्टर अशोक महतो। तो ये किनके द्वारा लिखा गया है love is where the heart is? तो ये दोस्तों लिखा गया है डॉक्टर जनार्दन प्रसाद जी के द्वारा ये लिखा गया पुस्तक है। अगला प्रश्न है, गांगू गुंगी रुलाई का कोरस नामक उपन्यास झारखंड के किस साहित्यकार के द्वारा ये लिखा गया है? गुंगी रुलाई का कोरस। इसमें दिया गया ऑप्शन में रविंद्र कुमार, रणेंद्र कुमार, डॉक्टर सत्यनारायण मुंडा और डी में दिया गया आर के सिंह। तो ये जो गुंगी रुलाई का कोरस नामक जो उपन्यास है ये लिखा गया है रविंद्र कुमार जी के द्वारा ये लिखा गया है, जो कि ये एक उपन्यासकार हैं। नेक्स्ट बढ़ते हैं, आओ चले शिव की ओर नामक आध्यात्मिक पुस्तक को किसने लिखा है? और ऑप्शन में दिया गया है हरिनंद्रानंद, बी में दिया गया डी के सिन्हा, सी में दिया गया अनु नित्तू, नीता और डी में दिया गया है अभिनव आनंद। तो ये जो है आओ चलें शिव की ओर, ये लिखा गया है हरिनंद्रानंद जी के द्वारा ये लिखा गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, शिखर को छूते ट्राइबल्स नामक पुस्तक किसके द्वारा ये लिखा गया है? तो ये दोस्तों ये संदीप मुरारका जी के द्वारा ये लिखा गया है, शिखर को छूते ट्राइबल्स नामक जो बुक है। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं, जो अगला जो प्रश्न है, रहबर की राहजनी नामक पुस्तक किनके द्वारा ये लिखी गई है? और ऑप्शन में दिया गया है शैलेंद्र महतो, सरयू राय, गिरधारी राम या फिर अनंत प्रसाद। तो ये जो पुस्तक है सहबर की रहजानी, ये लिखा गया है सरयू राय जी के द्वारा ये लिखा गया एक पुस्तक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, पेब्लो पांडा जो कि एक लघु कथा संग्रह है नामक पुस्तक किनके द्वारा ये लिखा गया है? इसमें दिया गया है स्वप्ना संचिता, कृतिका पांडे, निकिता सिंह, दयामणि बारला। तो ये जो है पेब्लो पांडा ये लिखा गया है स्वप्ना संचिता जी के द्वारा ये लिखी गई पुस्तक है। अगला बढ़ते हैं, पुस्तक एक उड़ान के लेखक ये कौन है? तो ये जो पुस्तक है ये लिखा गया है डॉक्टर रणधीर कुमार जी के द्वारा लिखा गया है पुस्तक एक उड़ान। अगला प्रश्न है, तत्कालीन राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू द्वारा उरांव लोकगीतों में नारी का चित्रण पुस्तक का लोकार्पण किया गया, यह पुस्तक किसके द्वारा ये लिखी गई है? और इसमें दिया गया है विजय कुमार महतो, अनूप कुमार, अरविंद कुशवाहा और डी में दिया गया है रमेश कुमार। तो ये जो पुस्तक है जिसका नाम है उरांव लोकगीतों में नारी का चित्रण, ये लिखा गया है विजय कुमार महतो जी के द्वारा ये लिखा गया बुक्स है। तो ये था दोस्तों जो ऑप्शंस में मैंने इसमें कर दिए हैं। अब और भी बुक्स हैं जैसे कि चालीस पार की औरत, ये लिखा गया है अनामिका एवं कलावती जी के द्वारा लिखा गया है। अगला है personality among high school tribal student, ये शशि कपूर जी के द्वारा लिखा गया है। धात्री पात सन गाम, ये डॉक्टर महेंद्र जी के द्वारा लिखा गया बुक है। निर्देशन और परामर्श जो बुक है ये डॉक्टर रीता कुमारी जी के द्वारा लिखा गया है। अगला जो बुक है मानवाधिकार एक परिचय, जो कि ये डॉक्टर रणधीर कुमार जी के द्वारा लिखा गया बुक है। और भी बुक्स हैं जैसे कि साहित्य की विधाएं हैं, ये डॉक्टर एच एन सिंह और डॉक्टर रितेश कुमार जी के द्वारा लिखा गया है। जर्नी ऑफ झारखंड मूवमेंट, ये शैलेंद्र महतो जी के द्वारा लिखा गया है। झारखंड की अर्थव्यवस्था, ये विधानंद चौधरी जी के द्वारा लिखा गया बुक है। और उच्चतर मनोवैज्ञानिक परीक्षण जो है ये डॉक्टर रीता कुमारी, गीत झोपा जो है ये राम प्रसाद साहू जी के द्वारा लिखा गया बुक्स है, बुक है। अगला जो बुक है झारखंड विधानसभा का कार्य संचालन प्रक्रिया एवं परंपरा ये लिखा गया है उभय उदय भान सिंह और मधुकर भारद्वाज जी के द्वारा लिखा गया है। आओ चले शिव की ओर ये हरिनंदन जी के द्वारा लिखा गया है। रहबर की राह राहजानी ये सरयू राय जी के द्वारा लिखा गया, जो कि मैंने पिछले क्वेश्चन में करा दिया। सेल्फ इम्यूनिटी बूस्टर जो कि ये मनोज कुमार द्वारा लिखा गया बुक है। और भी बुक्स हैं जैसे जैसे कि the making of Narendra Modi and unmaking of Jawaharlal Nehru ये विवेकानंद झा जी के द्वारा लिखा गया बुक है। लोकतंत्र के स्वर ये रामनाथ कोविंद जी के द्वारा लिखा गया बुक है। The fear of corona virus ये रिजवान शेख जी के द्वारा लिखा गया बुक है। गुड़ दक कासा दक ये रूपचंद्र हांसदा जी के द्वारा लिखा गया बुक है। और भी बुक हैं जैसे कि भारत विभाजन और पाकिस्तान के षड्यंत्र ये पद्मश्री बलवीर दत्त जी के द्वारा लिखा गया बुक है। संपूर्ण झारखंड अजय भागरके और रविशंकर मौर्य जी के द्वारा लिखा गया है। पारंपरिक योग जो कि ये डॉक्टर परिणीता सिंह और डॉक्टर अर्चना कुमारी जी के द्वारा लिखा गया है। झारखंड में आदिमानव डॉक्टर कमविजन लोचन जी के द्वारा लिखा गया बुक है। और भी बुक्स हैं जैसे कि देश को प्रकृति का वरदान ये राजीव लोचन जी के द्वारा लिखा गया है। कोयले के बाद की चुनौती और संभावनाएं ये श्रेष्ठा बनर्जी जी के द्वारा लिखा गया है। नैन पेटे नैन पट्टे ये लिखा गया है मानसिंह मांझी जी के द्वारा। और पॉवर्टी इन इंडिया ये कल्याण कुमार जी के द्वारा लिखा गया बुक है। तो ये था दोस्तों जितने भी हाल फिलहाल में जो इस साल में जो बुक लिखे गए हैं उनसे रिलेटेड जो एमसीक्यू और जो कि मैंने इसमें सब डाल दिया है। होप आपको ये अच्छा लगा होगा। तो थैंक यू दोस्तों फॉर वॉचिंग वीडियो। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच शेयर करें और अपने अच्छे अच्छे कमेंट इसमें पेश करें। और जो लोग इस चैनल में नए हैं, जो लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर से ज़रूर दबा लें, ताकि दोस्तों रेगुलर अपडेट आपको इस चैनल के थ्रू मिलती रहे ऐसे ही एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स से। और जिन्हें इसकी पीडीएफ की ज़रूरत है वो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बने रहें।